पहली बार जासूस के रोल में नज़राएंगी मौनी रॉय, लंदन में शूट गिया नया प्रोजेक्ट, बहु चर्चत सीरियल क्योंकि सास भी कभी बहुत ही से 2006 में 15 साल पहले मौनी टीवी इंडिस्ट्री का इसा बनी, धीर सारे सीरियल्स और रियलेटी शूट के बाद फ अपनी नई फिल्म लंदन कॉन्फेडेशल के साथ, जो जी 5 पर स्ट्रीम होगी, कोरोना वायरस की महामारी से ग्रस्त दुनिया पर आधारित इस्थ फ्रीलर में मौनी बनी है एक रॉय एजेंट उम्मा, जो चाइना की एक साजिश का परदा फाश करती है, मौनी रॉय या अपने लंदन में फिल्म की शूटिंग की है, तो ऐसे में शूटिंग का अनुभव कैसा रहा? मौनी रॉय हमने इस फिल्म की शूटिंग लंदन में लॉकर डाउन खत्म होने के बाद शुरू की थी और दूसरा मुझे लंदन में शूट करने में बहुत मदा आया, क्योंक लेकिन एक चीज जिसने हमें थोड़ा सा परिशान किया था पर वो ज़रूरी भी था वो था कोविड टेस्ट जो हमें वहां करवाना पढ़ा, लेकिन इस पार्ट को छोड़ दिया जाए तो बाकी शूटिंग का अनुभव शानदार रहा, कोरोना के चलते फिल्म के क्रूम अपने अपने चेहरों पर मास्क और फेस शील्ड लगाते थे, तो हमें चार से पांच दिन लगें लोगों को पहचाने में उसके बाद हम उन्हें उनकी आवाज से पहचाने लगे, अस्ते हुए पर आखिर कार शूटिंग काफी अच्छी रही, सवाल मॉनी आपकी पिछल फिल्म एड इन चाइना थी और इस फिल्म में जो वाइरस है उसका भी चीन से कनेक्शन है, मौनी रॉब है, अस्ते हुए गाश ऐसा मैंने कुछ पढ़ कर पसंद नहीं किया है, लेकिन हाँ मैंने सुना है कि चायना एक बहुत सुन्दर देश है तो मुझे जब भी मका में दिगा में चायना घूमने जरूर जाओंगी